सत्य समाचार ततष्ट समाचार समाज बदलनी हाम रोभियान नमस्कार योहो टाइम समाचार म भीरेंद्रमन सुर गरो पैदल मार्च समंधि प्रसंग बाटा मीटर ब्याज पिरितले न्यायका लागी फेरी काटमांडो सम्माम पैदल मार्च गरने भाये काछन जापा को काकार भिट्टा मा पत्रकार समिलन गरी उनिहरूले पैदल मार्च गरना लागे को जानकारी गराए काहुन मीटर ब्याज तथा ठगी बिरुद्दा किसार मजदुर संगर्च समिती नेपाल का अध्यक्षा अबधेश कुस बाहाले जापारा कंशनपूर बाटा एकई साथ पैदल मार्च गरने बताऊनु भाये आफू हरू को समस्या समाधान का लागी गठन भाये को आयोग ले काम नगरे को रा आफू हरू का समस्या सरकार ले नो सुने का कारन सरकार लाई सुनावना फेरी हीडे रा कारफान्डू को सांती बाटी का पुगन लागे को वहाले बताऊनु भाये जापा को काकर भिठा कंशनपूर को महंदर नगर बाटा एकई साथ पैदल मार्च शुर यह सगी मीटर ब्याज पिरित महोत्तरी को बर्दीबास बाटा 11 दिन हीरे रा कार्फान रूपूगे का थिये उनिहरू का समस्या समधान गरना सरकार ले जांचबूज आयोग पनी बनाएको थियो आयोग ले चानबीन पनी गरी शकेको चा तारा पूर्ण रूपमा समधान भाये को चाईना भारत बाट भन्सार छली गरे रा लियाएको 7,57,000 बरावर को सामान धनुषा प्रहरी ले बरामत गरे को चा खादनने लत्ता कपरा हार्डवेर का सामान रा तीनोटा मोटरसाइकल नियंतरन मालिये को जिला प्रहरी कारे ले धनुषा ले जनाएको चा भा तीनोटा मोटरसाइकल समेत प्रहरी ले बरामत गरे को चा बरामत गरिये को सामान रा मोटरसाइकल भन्सार कारे ले जनकपुरलाई बुझाईये को जिला प्रहरी कारे ले धनुषा का प्रहरी नायव उपरिक्षा करंजन आवाले जानकारी दिनुभैव बरामत गरिये को स जनकपुर लाई बुझाईये को प्रहरीले जनाये को छा राप्रपा नेपाल ले तराई मधेस छेत्र मा परने सबय जिला मां सगन रूप मां प्रसिक्षन संचाल अंगर निभाये को छा अगामी बाग 24 गते सुन्चरी को इतहरी मा आयोजना हुने पुर्वांचल छेत्रास्तरिये प्रसिक्षन लगते तराई मधेस मा प्रसिक्षन कारी कम हुने राप्रपा का महामंत्री राजाराम बर्तव लाले जानकारी दिनुभाया वहा का अंशार माग 25 गते सब्तरी र उदयपूर 26 गते सिरहार धनुषा 27 गते महतरी र सरलाही 28 गते र उथर्ट र बारा तथा 29 गते परसामा प्रसिक्षन संचालान हुने छा मुलुको अवस्थ राप्रपा नेपाले प्रसिक्षन लाए आंदोलन को पुर्व तैयारी का रूप मां अगी बढ़ाईने जनाईये कुछा कारिकम मां पार्टी को संगठन सुद्रिधिकरन अभियान भावी कारी योजनारा आंदोलन का अविश्यक्ता बारे पार्टी अध्यक्ष कमल था प अभियापी कारिकम अंतरगत सहीद सप्ता मूल समारो समीति ले सभा आयोजनागरे को हो खुकमी सासन को विरुध मां काम गरे को रजनतालाई प्रजातंतर का लागी उकसाये को आरोक मां उनेशे संतानवे साल मांग पंद्र गते दसरत चंद्र रा गंगालाल स्रेश्टला विश्नुमती नदी किनार मां सोभा भगवती छेत्र मां मिर्थुदंद डिये को थियो बईतडी मां जन्मिनू भाय का दसरत चंद्रले भारत मां महात्मा गांधिले सुरुई गर्नु भाय को सत्य अ ग्रह मां पनी सक्रियता प्रभक भागली नु भाय को थियो त्यस्तै पुर्ण कद को सालिक राखिये काचन महानगर पायल काले 2066 साल मा दुबई सहीद को पुर्ण कद को सालिक राखे को यस बर्षा माग 10 अर्थात पहिलो दिन सुक्राज सास्रीले सहादर प्राप्त गर्नवः को अस्थान टेकू मचली मां 13 गत्य धर्मभक्त माथे मालाई मिर्तुदंद दियेको अस्थान शीफल मां स्थापना गरियेको सालिक मां कुष्प गुक्चा अरपन गर्ने तथा इस्मिर्ती सभा गरियेको थियो सहीद दिवसको अंतिम दिन बिहाना आठ बजे सांती बाटिका मां बाटा प्रभाद फेरी हुने चा नौ बजे सहीद इसमारक लेंचोर मां इस्मिर्ती सभा हुने चा सभा मां प्रधान मंत्री सहित उच्च पदस्त अधिकारी हरू आउने कारिकम रहेको था भोली ने वारा नमबर 30 को ओम बहाल मां रहेको धर् प्रधान मंत्री दहाले लाम समय देखी बंद रहेको बिरात नगर जूटमील हेटोरा का कपरा उदोग गोरक काली रवर उद्योग रा बुटबल धागो उद्योग संचालन गर्ने गरी काम अगी बढ़ाई येको बताऊ नौ बाट्रा हामिले बंद रहेका ती उद्योग नीजी साज़निक साजेदारी अवद्योग अनुरूप संचालन गर्ने निर्नाय गरी को जानकारी दिनौ प्रधान मंत्री दहाले अबको एक हप्ता वा दोस दिन भित्रमा बंद उद्योग संचालन हुने कुरा जनता ले थाहा पाउने बताऊ नौ नौ नेपाली सेना ले प्रधान मंत्री दहाले अगामी बर्ष को नीती तथा कारीकम्रा बजेट लै जनमुखी जनता केंदरित बनाओने प्रस्था पाई निती तथा कारीकम्रा बजेत समाज बाद समाजिक नियायको पक्षमा हुने वहाले बताले बताऊ रुबए य stra化न आफनो ध्यान अगामी बर्च कालागी जनता केंद्रीत रहा, सहभागीता मुखी नीती कारिकम रहा बजेत निर्मान मा गड़िये को उलेक गर दे, प्रधान मंत्री प्रचंदेले लोकतंत्र को पक्षमा बजेत निर्मान गरेरा आमूल सुधार गर्ने विश्वास दिलाओनु भै, नीती तथा कारिकम बनाओदा अस्थानियेरा प्रदेश सरकार एवम, मंत्राले हरको पनी राय सुझाब लीने बताओदे वहाले अब नया प्रधान मंत्री दहाले आवेश्यक योजना बनाएरा बजेत निर्मान गर्ने गरी सरकार अगारी बढ़े को बताओनु भै, सरकार ले भ्राष्टाचार, भूमाफिया, मीटर ब्याज बिरुद्धा, ससक्त कदम चाले को भंदे, प्रधान मंत्री ले समाजिक शुरक्चा कोश्मा अनवचारिक छेत्रा सोरोजगार तथा, बईदेशीक रोजगार मा रहेका स्ट्रमिकलाई समेट ने महत्तपुन कार्य सरकार ले गरे को जानकारी दिनुभै, प्रेस्चेंटा नेपाल का अध्यक्चा विश्नु सापकोटा जुगल को अध्यक्स्तामा, आयोजीत कारिकम मा नेकपा मावादि केंद्र का उपाध्यक्च तथा, प्रभक्ता अग्निप्रसाद सापकोटा, उपमहा सचीव तथा, पुर्व मंत्री मात्री का यादव केंद्री सदस्ति लीला मनी पोख्रे लगायत नेता ले संबोधन गर्णुभै को थियो नेपाली कांग्रेश का नेटा डाक्टर सेखर कुईराला ले नेपाल को परमपरागत घोकंते सैक्षिक प्रनाली ले वेरुजगार बढ़ाई रहे को बताऊनुभै को छा केवल सब्द रटानले मात्र देश नबनने भंदै नेता कोईरालाले विकास का लागी प्राविधिक जनसक्ती को आविश्यक्ता रहे को बताऊनुभै अहिलेको समय मा केवल कितावी ज्यानले मात्र नब्यक्ती को जीवन चलछाना देश उन्नती को बाटो मा जानचा जबसम्मा राज्यले युबालाई ब्यवसाइक सिक्चा दीना सक्देना रा उद्दम सिल्ता बनाऊना सक्देना तबसम्मा देश सम्रिदी को बाटो मा जानचा नसक्ने कोईरालाले बताऊन७ै अंतराष्की बाजार मां भिक्णे ब्यवसाइक्रा, प्राविधिक जनसक्ती तयार गरने खुरा मां, राज चूकी रहे को कोिरालाले बताव रामरो प्राविधिक जनसक्ती तयार गरता बैदेशिक रोजगारी मा जाने ले पनी रामरो काम पाउनेरा स्वधे स्मय बसने ले पनी रामरो आय आर्जन गर्न सकने वहाले को भनाई थियो सैलजा आचारे स्मिर्थी पोली टेक्निकल को बाईशों वार्चिक उत्सब तथा अभिवाबक दिवस को अवसर मा मोरंग मा आयुजीत कारिकम मा बोल दे नेता कोईराला ले क्रिसी पसुपालन पडेटन स्वास्त का छेतर काप प्राविधिक जनसक्ती को उत्पादर मा राजी ले ध्यान दीन उपर ने बताऊनु भैयो परराष्ट मंत्री नारायन प्रकास साउधले नेपाल भारत सीमा समस्या समाधान का लागी कुटनितिक ये पहल सुरू भैसके को बताऊनु भैको चा भारत्य समकक्ची नरेंद्र मोधि संगा सीमा समस्या का बारे मा भायेको शहमती अनुसार समधान का पहल अघी बढ़ाई ये को बताऊनु भैयो वहले सीमाना को समस्या समाधान गर्दा राईती रूपमा समती हुनु परने बताऊनु भैयो वहले हले भारत का विदेश मंत्री यस जय संकर को नेपाल भ्रह्मन का क्रम मा पने शीमा समस्या समधान को पर्तिवत्ता भाय को बताऊनु भाय मंत्री साउद ले अहले को आर्थिक चुनोती भोगी रहनु परे को बताऊनु भाय वहले आर्थिक समस्या समाधान का लागी सरकार ले हाइड्रो इनर्जी लाई बिस्तारगरी भारत बंगलादेश संगा बिदुद ब्यापार बढ़ाऊनु पर ने बताऊनु भयाँ मंश्या समाधान जर्दा के रिा रादवेतिक रूप मां समय सहमति उनू पर हैमी सो प्रशासनिक रूप मां पनी मेकाणिजम छो त्यो मेकानेजम क्रियासील उनू पर त्यो क्रियासील भयेचिक तत्थे को आधार मां दुटेए ठिमें केले अपत्मा उटनायते की समले यो पूरो दुटे देश को बीच मा शुरू भाईशिते को बारत कपर रास्ट मंत्री को नेपाल भीजिट को शिल्चिला मा पनी हामी लेचाई दुटे देश को बीच मा बारता चल्पल को परकरिया बाट यो समस्य को समाधान गर्चाउं भनने प्रतिवद्धता वहाले अंत्राष्टि समधायने प्रतिवद्धता क्लीन इनर्जी रहकोले नेपाल ले तिसको सदूप्यों गर्न सक्नु पर ने बतावनु भाईव मंत्री शावले नेपाल ले एक लाग मेगावार समध को बिधूत उत्पादन गर्ना का लागी अध्यान गरेरा अगी बर्ना जरूरी रहको बतावनु भाईव स्वास्तता जनसंक्या मंत्री मोहन भादर बशनेतली अबको पांच बर्समा नेपाल मा चिकित्षक पाउन कठीन हुने बतावनु भाईव को छा सोंबार सहीद गंगालाल हिर्दय केंद्रा हिर्दय रोग केंद्र को 2800 बार्ची कोच्छब समारोलाई संबोधन गर्दय मंत्री बशनेतली इस तो बतावनु भाईव मंत्री बशनेतली आफूले हिर्दा पांच बर्स पची नेपाल मा डाक्टर नर्च पाउने अवस्था न रहेको जीकिर गानु भाईव वहाले नेपाल को सिक्छाननीति मा केही कमी कमजोरी हरू रहेको बतावनु भाईव वहाले कमजोरी हरुलाय हाटायरा अगी बर्ना आविश्यक रहे को बताऊनु भै मंत्री बशनेतले जनसंख्या बढ़ी रहे को संदर्मा स्वास्त कर्मी हरुपनी बर्दे जाने आविश्यक रहे को बताऊनु भै वहाले देश मां कामई न पाउने अवस्था रहे को बताऊनु भयो वहाले दक्षा जनसक्ती नहुने रा अधार्भूत स्वास्त सेवा उपलब्द गराउने कूरा मां धेरे अप्ठ्यारो भई रहे को बताऊनु भयो दच्छी जनसक्ती को अभाब खड़कीन थाले को देरे भाई सगयो मो यू मंत्रालाई मा स्वास्त मंत्रालाई मा 22 बश्वागाडी राज्यमंद्री को अशितले बनी काम गरे आती मैले सर्षती है अब पाज बर्ष पछे नेपाल मा डाक्टर नर्स पाउनी अवस्ता चाहिए इसमा हम्रो शिच्छानिती का केई कमी कमजोरी का कुरा पकेई हुन त्यू कमी कमजोरी निया हटाए रा आगामी दीन अरुमा बिर्यामीकु शंखिया अब घटनी वयन बढ़े बढ़े हो जन शंखिया घटनी वयन बढ़े ने अव् धरे इस्पीड मा नवढ लाई लेको ताठ्यांगान चा तर बढ़े ने अव् तेस कारन ले स्वास्त कर्मी और बढ़नों त जरूरीच बने एक थरी स्वेवासुविधा कमजोरवार पलायन हुनी अवस्ता अरो लेक थरी काम गर भुष्ता पनि आपना बाल भाच्चा अरू रामराक श्कुल न पढ़ना न शगने गर भेवार रामरो पचल न शगने याउडा अवस्ता अरो अरक भुष्ता कमजोरवार पलायन हुनी हो अवस्ता और को अबस्ता दचे सन जनस्रक्ति नौनी अबस्ता इले यो स्वास्त चेत्र अर्था अधार्वर स्वास्चे वाउप लब्दगरनी कुरामा तहरे अप्ठयाराव आई लागे अचान। अर्को कुरा अब बाउती पुर्वादार दिखिनले अप्पुमेंट कुरा अबनामात फिर्चनले तेसले यो इस्थितिमा तवायरे दन्न थेगितर अईले समन तर अरू कुराले थेगदे जानता खेरी पनी अब यह सिमीद भावन यह सिमीद एकुमेंट तेस्पचे यह ज अबनामात तो स्वास्तन थे जागियर संस्ताप घरो सबय अव अव यह यह जाए प्रतिष्टान गरुमागाणा निग अवाणा रावस्तता अंसाद विशेमा पड़न न जाष्याद को व्यवस्तता गरावन अर्व तबहरू नारो नारो डाग्ड़साब लगाद अरु मंत्री बसनेतले आगामी दिनमा मासिक 20 लाग सम्म पारिशर्मिक पावने जनसक्ती बनाएरा विदेश पठावने बतावनु भायो उद्योग मानिज्य तथा पुर्ती मंत्री रमेश रिजाले भग्य बस्तुहर को लेविलिंग प्रष्ट रूप मां हुन उपर ने बतावनु भायो मंत्री रिजाले भग्य बस्तुहर को ब्रान्डिंग रा लेविलिंग प्रष्ट रूप मां हुन उपर ने बतावनु भायो बस्तुहर को म्याद नागे मीती ठूला ठूला अच्छर मा प्रष्ट रूप मा हुन उपर ने बतावनु भायो वहाले बजार अनुगवन मा अस्थानिय तह को सभागिता हुने भंदै सजाय को संदर्मा पने अस्थानिय तहले आफनोा धिकार छितर भीत्र रहेरा सजाय को मात्रा तुटअ राम दभी ने धाना राखनु भायो वहाले साना अस्थर को गुम्ती बेवसाय हरू अस्थानिय तहले गर्दा गर्न सकणे बतावनु भायो गुम्ती ब्योशाय अर्यों स्थानिय तोल दर्ता गरता चान। अर्यों स्थानिय तोल दर्ता चान। एक अर्यों स्थानिय तोल दर्ता चान। का आओ लेबल, को बिसे है नहीं सहते ही अचादिक बनी एक सब्सक्रा कि इसक्न आख नुख बनी करे मरफ मैरे मन्त्राअले को लायाः को आ इसमय। थूल्धक इसमय ना एक सा डन आख्या एकसी है। पर उठेखने वाला और को एवड़ा कोई उठेगों चे वने उदे बाइन जे तथा पुदि मंत्राले रा किर्शी तथा पस्वची मंत्राल भी समने गरने चानी भी शेयरू उद्वी दर्ता का विशयमा खादे प्रसोधन को विशयमा बजार अनुगमन को विशयमा उतपा अनुगमन को विशयमा खादे प्रसोधन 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 को विशयमा ख पादीट बस्तुहर को गुनस्तरी एनियमन को भी सैमा उद्योग वानिज तथा पूर्ती मंत्राले रहा क्रिशी तथा पस्पक्ष भिकास मंत्राले का बीच मां समर्भा हुना आविस्यक्रह को बताऊनु भैव चल्चित्र विकास बोड का अध्यक्षा भुबन केसी ले अभिने गर्ण नहुने बताऊनु भाया कुने मदिरा वा चुरोट वा अरू कुने नी सेधीत गरिये का विग्यापन हरू कलकार हरू ले गर्ण नहुने बताऊनु भाया गलत मैसेज फैलाउने विग्यापन मा पनी कलकार ले गर्ण नहुने बताऊनु भाया प्रिजाम्पल, कुनहीं मदिरा या कुनहीं सिग्रेट या औरुपनी निशेदित करियेका बिग्यापन औरुकालाखार अरले करना शायद उदेना बन्जी मला लाक्षा जात बिग्यापन क्केस्ट आरो जान, कुनहीं रचेस्त तरह लिएक्षान आरुपनी निशेदित कर दो कि अ uhudheyan हमीं सबै कलाकरमी को योटे माँ चरमले चलिसितमरा हुष्टलची ताइम टाइम मा लस्मिन हुमा घाई जी चलिशना संचार मंतराल हमा हमी योटे टेबुल मा घले हमीं ठीबल मा कले डिसकर सुन्चरम लेके ताइम आई भार हम बार समझाये अटलीस नेपाल मा चलने टेलिविजन, यूचूब या गुनेपनी पत्रपदरिगा मा या होडिंग बोडोस तेसता विग्यापनर रू सबय विग्यापनर मा अटलीस नेपाली कलाकार हनिवारी उनुपरियो रह नेपाली टेक्निसेन ले तेसमा मोगा पौनू परे। इसो गरदा कलाकर में हर ली तब यहर को सात्रस पोडो भूनी शन। अला जाँ पनि होडिंग बोड हरू लाग ता खिरी पनि नेपाली कलाकर में हरू को फोटो देखता। कईले काई भारत्य कलाकार अरूल हरू यहां आउँ दाखेरी होडिंग बड़ मां अपना फोटा अरू देखेरा नेपाल तर इंडिया के प्रांता हो बनना पनी व्यांशन। अब आर्थिक समाचार नेपाल राष्ट बैंक ले बैंक तथा बीटीय संस्था को सावागिता बिना नै रीं लेन देन गर्ना मिलने गरी अन्लाइन प्लेट फर्म को तयारी थाले को छा केंद्रिया बैंक ले बीतिये मध्यस्तता मा लागने खर्चा कटवती गरने तथा प्रभीधिमा अधारित विश्चो को पछिला भ्यास लाय अनुसरन गरना खोजे को दुई भंदा बढ़ी रीनी ले कुने एक बेक्ति लाय रीन दीन शकने गरी पीर-टू-पीर अर्थार्ट पी-टू-पी प्लेट फर्म संचालन गरना शकीने राष्ट बैंक को अध्यन ले देखाएको छा यस अवधारना अंतरगत बेक्ति-बेक्ति अनलाइन प्लेट फर्म मारफद जोडिने रा उनिहरूले त्यसमारफद रीन दीने रा लीने काम गर्णे गर्छान यसमा लगानी गरना चाहने रा लगानी दीन चाहने बीच को समझदारी भई लेन देन हुने छा केंद्रे बैंक को आर्थिक अनुसंधान विभागले गरेको अध्यान अंसार पहिलो चरण मा साना करजा लेन देन हुने गरी प्लेट फर्म को लाइसेंस दीन सकीने देखिये को छा बेक्तिगात रूप मा रीन दीना रा लीन चाहने दुबै बेक्तिले यो माध्यम मा खाता खोलना शकने छा लगाने कारू छेत्रमा कम प्रतिफल दीने अवस्थारा बैंकमानी छेपको ब्याजदर समेत कम रहेको अवस्थामा पईशा हुने ले यस्तो माध्यम प्रियोगरी रीन मा लगाऊना सक्ने छा अब अंत्राश्टे समाचार हाईजा होट स्पोट छेत्रमा करीब ठारा लाख मिलियन जांबिया ली हरूले हाईजा को खोप पाएक अचार देश को ले लक्षित खोप अभ्यास जनबरी सोरा मा शुरूगरे कह स्वास्तमंत्री सिल्भिया मासे बोले हाईजा को अवस्था बारे मा जानकारी दिदै खोप देश को राजधानी लूशा का सहीत लूशा का प्रांत्र होट स्पोट जिलामा दिये को जानकारी दिनुभिया मंत्री ले हाईजा समंधी मंत्री अस्तरिये कारे दल्ले देश को राजधानी का होटे स्पट परिशर हरुमा सामदाइक स्वर्शफाई कारे लाई तिर्वता दीएको पनी बताव दुभा वहा का अउसार कारे दल्ले पानी जन्य रोगनी अंत्रन का प्यास श्वरूब विविन्य साभजनिक अस्थान सर्शफाई का लागे अस्थानिय बासिंदालाई परिचालन गर्दे आये को छा गतवर्शा अक्टूबर देखी यो रोग फैलिये पची देश मा हाल सम्मा 1409 केस फेला पड़े का चन्भने 560 जना को मिर्तुभाये को छा फेस्बुक को मात्री कंपनी मेटाले फेस्बुक इंस्टाग्राम रा वार्ट्शाप मा बाल बालिका को नगन तस्वीर पठावना रा प्राप्त गर्न रोक लगावने भैको छा समाजिक संजाल मा बाल बाल का को नगन तस्वीर पठाऊना राप्त गरना रोक लगाऊना छित्ते सेप्टी टूल लियाऊना लागे को मेटाले जनाये को छा इन क्रेप्टीब चैप्टो मा पनी यो लाग हुने छा यो टूल बैकल्पिक हुना सक्छा फेस्बुक मा वैस्चे कहरू का लागी पनी उपलब्द हुना सक्छा मेटाले इन क्रिप्ट मेसेंजर लाई दिफल्ड मा राखेको त्यों कम्पनी का यो निर्नायको निके आलोसना भाएको त्यों क्रिप्ट्चन को कारण बालंं भाल मधी हुने दुर्यभार को घटना पत्ता लगावन न न सकेको मेटालिक को भनाए तियो महिला र तेरा बर्चा भंदा कम उमेर का बाल बाल काला योन दुर्विभार बाटा बचाऊना यो फीचर ले आएको कमपणी ले चनाएको छा अब खेल कूद समचार नेपाल पुलिस क्लब प्रधानमंत्री का पराष्टी किरकेट परत्योगीता को फाइनल मा पुगे को छा कारफांडो को मूल पाने किरकेट मैदान मा भाय को खेल मा गंड की प्रदेशलाई 26 के तेहराउंदे पुलिस फाइनल मा पुगे को लगातार सातो जीत का साथ पुलिस दुई खेल खेलना अगीने फाइनल मा पुगने पहिल प्रोली बने पोछा गंड की प्रदेशले दियेको 1170 रन को लक्चे पच्छाएको नेपाल पुलिस क्लब ले 24 ओभर दुई बलमा 4 विकेट गुमायर भेटायो पुलिस को लागी दिलिप नाथन नाथले 49 ओभर दुई बलमा 4 विकेट गंड की का अमरित गुरूंग ले 49 ओभर दुई खेलना अट विकेट गुमायर भेटायो चौदा अंक का साथ सिर्चा स्थार्मा चाप पुलिस ले दोस्रोवा स्थार्मा रहने टोली संगा फाइलन खेलने चा टाइमस समचार आहले को लागी एतिने हर्द गन होला टाइमस टेलिवीजन नमस्कार